हमारा सेकंड प्लॉट है जो पिछले प्लॉट से ज़्यादा हेल्दी है, लेकिन हाँ ये थोड़ा टाइम में पीछे है। और लेकिन इसकी भी एक अपनी ग्रोथ स्टोरी आप देख रहे हैं। इसमें स्ट्रॉबेरी ज़्यादा स्ट्रांग होती थी इस खेत में और घास की स्थिति अधिक हो गई थी। इसमें जैविक कार्बन अधिक होने के कारण हमारे पेड़ थोड़ा बड़े बड़े हो गए हैं और इससे इसका प्रोडक्शन थोड़ा हम पर करेगा। क्योंकि रेड लेडी का पौधा अगर बहुत बड़ा हो जाए तो उससे उसके प्रोडक्शन में प्रॉब्लम आती है। इसके लिए हमको दूरी अच्छी रखनी चाहिए, फिर भी इसके प्रोडक्शन मेच्योरिटी बहुत अच्छी है। और ये सब जब दो दो किलो के होंगे तो मेरे को फिफ्टी सिक्सटी के जी देंगे, जैसे देखिए नीचे हो रहे हैं। इनके तोड़ाई का भी समय आ गया है। राइट, मैं धीरे धीरे आगे बढ़ रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा। मेरे इसमें चलने की भी जगह नहीं, और भी फ्रूटिंग हो रही है, मधुमक्खियाँ अपना कार्य कर रही हैं। और अगर मैं इसको ढाई तीन साल तक खींच ले गया, क्योंकि जैविक बाग है, रासायनिक तो लोग एक साल में काट के फेंक देते हैं। आप देख रहे हैं पौधे पे लोड कितना है, और ये तिरछा होने के बावजूद भी इसमें काफ़ी माल है, और अभी ये और भी बढ़ेगा, अपनी हाइट को ग्रो कराएगा। राइट, तो ऑर्गेनिकली चलने में कोई नुकसान नहीं है। मैं और ये मैं उनको कॉन्फिडेंस दे रहा हूँ कि मैं, मैंने ऊसर जैसे खेत में हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक करने की जो अगर मैं हिम्मत जुटा सकता हूँ, आपका खेत तो कभी ना कभार तो आपने किया ही होगा, खाद पहले डाली होगी, आपकी स्थिति अगर खेत की अच्छी और उसमें आप ऑर्गेनिक की हिम्मत क्यों नहीं उठाते, है ना। देखिए पूरा ये पूरा प्लॉट नाली बेड सब मल्च है। यहाँ पे हमने जो स्ट्रॉबेरी लगाई थी उससे ये फटा हुआ है। काफ़ी स्ट्रॉबेरी के पौधे इसमें हमारे बच्चे भी हुए हैं अभी। इस बार हम फिर से लगाएँगे बिना किसी इस खेत को जोते हुए। इसमें हल्दी और ये स्ट्रॉबेरी सब लगाई जाएगी। हल्दी अभी लगाने जा रहे हैं हम और गोभी लगाने जा रहे हैं। आइए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और क्या सैंपल है। कभी कभार अपने खेत में अंदर अंदर तक घुसना चाहिए। तो अभी ये प्लॉट थोड़ा पीछे है, लेकिन क्योंकि इसका जैविक कार्बन ज़्यादा स्ट्रांग होने के कारण ये इसने पहले ग्रोथ लिया और तब फ्रूटिंग के स्टेज पे गया। राइट, तो तो ये वाला प्लॉट अब फ्रूटिंग के स्टेज पे जाएगा। कुछ वायरस भी बीच में आ गए थे, काफ़ी घास थी, लेकिन हमने मल्चिंग करके उसको कंट्रोल किया है। प्लस ये हमारे कुछ जैविक स्प्रे हैं जिनको भी हम करते हैं। राइट, तो घास से चूँकि ये बहुत डीप में था, इसमें घास कंट्रोल करना बारिश के मौसम में बहुत टफ होता है। सोचिए हम मल्चिंग करके इतने चैलेंजेस आ रहे हैं। हम्म? तो मल्चिंग को हमेशा मेरी एक सलाह है कि आप ये जिग जैग करके जो मैंने बोया ये गलत है। जो मेरा मेरा अनुभव रहा, जिग जैग में एक प्रॉब्लम आती है कि बाद में जब बारिश के सीजन ज़्यादा घास आती है, आप कंट्रोल करने के लिए यूँ क्रॉस मल्चिंग करना चाहें अगर आप तो नहीं कर सकते। और मल्चिंग ज़्यादा सस्ती पड़ती है औरतों से या किसी भी स्टाफ से निराई करवाने से, है ना।
तो निराई से ज़्यादा सस्ती होती है मल्चिंग। तो मेरी सलाह है आप जिग जैग करके ना बोएँ और क्यों ना बोएँ, इसके लिए आप मुझे मेरे ऑफ़िस में विज़िट कीजिए। मैं आपको पूरा फार्म प्लान डिज़ाइन करके देते हैं अभी हम काफ़ी फार्मर्स के लिए। Farm plan, computerise farm plan देते हैं, जिसमें वाटर लैंडस्केपिंग, ये पानी कहाँ जाएगा, कैसे मैनेज होगा, पूरा वन व्यू देते हैं, क्योंकि कई फार्मर्स फेल हो गए हैं मेरे पास, काफ़ी इन्वेस्टमेंट करके फेल हो गए, जस्ट बाई उनका वाटर लैंडस्केपिंग प्लान अच्छा नहीं था, है ना। एक छोटे से कारण के कारण बहुत निवेश करके लोगों ने दस दस लाख रुपए भी पपीते की खेती में दस दस बीस बीस बीघे में फंसाए हैं। और उसका रीज़न है भैया बैड प्लानिंग। ये सारी आपको जो ग्रीनरी अच्छी, ये पेड़, ये वाला प्लॉट हमारा ज़्यादा ग्रीन है ड्यू टू वर्मी कंपोस्ट। उस प्लॉट में भी वर्मी कंपोस्ट रिसेंटली डाली गई है, जो एक महीने बाद असर दिखाएगी। इसमें लगभग एक महीने पहले डाल दी थी, इसलिए प्लॉट थोड़ा ज़्यादा ग्रीन है है ना। Thank you.